स्वागत है आपका India Ki Baat में। मैं Abhisar Sharma, मेरे साथ हैं भाषा और मुकुल। और आज हमारे सामने तीन मुद्दे हैं। मुद्दा नंबर एक, क्या महिला आरक्षण के मुद्दे पर पिछड़े वर्गों की नुमाइंदगी को लेकर फंस गई है मोदी सरकार? मुद्दा नंबर दो, विशेष सत्र का आयोजन, क्या इसका मकसद सिर्फ यह है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi का महिमा मंडन किया जाए और भाजपा के लिए वोट बटोरने का जरिया? और मुद्दा नंबर तीन, 14 पत्रकारों का बहिष्कार विपक्षी गठबंधन द्वारा एक मास्टर स्ट्रोक या अभी कुछ करने की जरूरत है? मगर शुरुआत हम करना चाहेंगे नारी शक्ति वंदन। जी हां, नाम बदलने से मोदी सरकार को यह लग रहा है कि बिल के मायने बदल जाएंगे, मगर Rahul Gandhi ने इसमें एक मास्टर स्ट्रोक खेला है। Rahul Gandhi यह बतलाने की कोशिश कर रहे हैं कि इस बिल में ओबीसी की या ओबीसी महिलाओं की भागीदारी ना करके यह सरकार उनके साथ किस कदर नाइंसाफी कर रही है। विपक्ष कह रहा है कि यह महिला आरक्षण बिल नहीं, यह महिलाओं को बेवकूफ बनाने का बिल है, यानी कि विपक्ष हमलावर है और सरकार को सहारा सिर्फ प्रोपेगेंडा का। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करना चाहेंगे हम मुकुल के साथ।
मेरा पंच तो यही है कि ओबीसी आरक्षण की मांग बहुत समय से चली थी, इसी वजह से ये बिल बार बार अटका भी, राज्यसभा में पास होने के बावजूद लोकसभा में पास नहीं हुआ। और ये मांग बहुत ज़रूरी भी है और मुझे लगता है कि मास्टर स्ट्रोक तब होगा जब INDIA गठबंधन ये घोषणा करे कि अगर हमारी सरकार आती है तो हम इस बिल में संशोधन करके ओबीसी आरक्षण लागू करेंगे।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, मेरा बिल्कुल साफ मानना है कि यह एक चुनावी जुमला है। 2024 की चुनावी प्रचार में बड़ा मुद्दा होगा महिलाओं वोटों को हासिल करने का। ओबीसी को लेकर जिस तरह से बातचीत है उसे INDIA गठबंधन कितना जमीन पर ध्रुवीकरण कर पाता है, लोगों तक पहुंचा पाता है, उस पर निर्भर करेगा कि यह एक चुनावी मुद्दा बन पाएगा या नहीं। अभी बढ़त इस पर मोदी जी के पास है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि जैसे जैसे विपक्षी गठबंधन इंडिया से जुड़े लोग इस मुद्दे पर हमलावर होते हैं, जैसे जैसे ओबीसी महिलाओं की भागीदारी को लेकर मुद्दा उठाया जाता है, वैसे वैसे यह सरकार रक्षात्मक मुद्रा में आएगी और जब वोट मांगने जाएगी तो उन्हें अपने वोटर्स को यह बताना पड़ेगा कि आखिर ओबीसी महिलाओं को इससे जुदा क्यों रखा गया है। ये तमाम पहलू हैं जो आने वाले दिनों में, बशर्ते कि विपक्ष इस पर राजनीति ढंग से खेलती है। मेरे ख्याल से भाषा राहुल ने बहुत ही दिलचस्प अंदाज में ब्यूरोक्रेट्स का हवाला दिया।
जी
हालांकि Amit Shah कहते हैं कि साहब ब्यूरोक्रेट्स नहीं चलाते हैं सरकार, मगर हिरेन जोशी हों या निर...
नहीं, खाली दो लोग चलाते हैं, वो कहना चाहते हैं, वो अलग बात है।
<laughs> तो मेरा कहने का अर्थ यहां पर यह है कि Rahul Gandhi ने जिस तरह से जो यहां पर तुलना की, आ, क्या आपको लगता है वो तीर निशाने पर लगा है या अभी जमीन पर यहां पर जो खासकर राजनीतिक दल हैं जो पिछड़े वर्ग की राजनीति से जुड़े हुए हैं, उनकी मौजूदगी और वो जिस तरह से वक्तव्य देने वाले हैं उस पर निर्भर करता है?
क्योंकि देखिए अभिसार, एक बात बिल्कुल साफ है कि सदन के भीतर लोकसभा में जो बहस हुई उसमें Rahul Gandhi ने जिस तरह से एजेंडा सेट किया विपक्ष का, उसी क्रम में आप देखिए Sonia Gandhi और कनिमोई, इन तीनों ने बहुत साफ साफ शब्दों में कहा कि बिना कास्ट सेंसस के। और जब Rahul Gandhi पर्चा दिखाते हैं, दिखाते हैं कि भाई खाली तीन लोग हैं, तब आप देखिए उस समय कैमरा फिर चला जाता है अध्यक्ष महोदय की तरफ, लेकिन इस बार Congress हंगामा मचाती है, तुरंत कहती है कि कैमरा यहां वापस लाइए।
हम्म।
तो एक बात साफ है कि यह जो ओबीसी आरक्षण वाला सवाल है, यह सवाल जमीन पर बहुत बड़ा सवाल बन सकता है, बन रहा है, क्योंकि यह भी बात लोगों तक पहुंच रही है कि ये अभी जुमला है। और यह जुमला इसलिए है क्योंकि मोदी जी के जुमले से लोग काफी पीड़ित प्रताड़ित हो चुके हैं, चाहे वो अच्छे दिन का हो, चाहे वो पंद्रह लाख का हो। ये सवाल अगर विपक्ष सही ढंग से जमीन पर ले जाता है कि इस बार क्यों नहीं किया, और देखिए नीतीश कुमार का यह कहना तमाम लोगों के सामने कि आप अभी कीजिए, हम तैयार हैं, यानी आज की तारीख में तमाम जो मर्द बैठे हैं विपक्ष में वो अपनी सीट को गंवाने के लिए तैयार हैं।
हम्म। हम्म।
ये एक बहुत बड़ा स्टैंड है कि हम तैयार हैं, आप तैयार नहीं। इन दोनों को अगर मिलाकर जमीन पर इंडिया ले जाता है, क्योंकि ओबीसी एक बहुत अहम कारगर फैक्टर है चुनाव में, 52% of Indian population OBC section से आती है।
विपक्ष बहुत दिलचस्प अंदाज में इस मुद्दे को उठा रहा है। वो कह रहा है कि साहब ये एक किस्म का शिगुफा है, आपने इसका इसकी घोषणा कर दी है, मगर अभी आप सेंसस पर, गण जनगणना पर आप निर्भर हैं, डिलिमिटेशन प्रक्रिया यानी कि ये लंबी प्रक्रिया जो 10 साल तक खींच सकती है। मगर साथ ही आपने देखा होगा कई सांसद एक और पहलू का जिक्र कर रहे हैं। आप महिला अस्मिता की बात कर रहे हैं, मगर इसी संसद के अंदर बृजभूषण शरण सिंह भी बैठे हुए हैं। आपको लगता है मुकुल, ये जो दोनों पहलुओं का जिस तरह से इस्तेमाल विपक्ष कर रही है, क्या यह अभेद्य है? क्या वो जो राजनीतिक पर्पस है वो सॉल्व होता दिखाई देता है?
नहीं अभिसार, मेरा बिल्कुल मानना है जिस तरह से ये आया है, लोगों तक ये बात पहुंच गई है कि ये अभी नहीं आने जा रहा। वो समझ गए हैं कि ये एक और जुमला, एक और एक तरह शिगुफा है। ये बात आम महिला और आम आदमी भी कर रहा है कि ये अभी तो होने नहीं जा रहा है। पहली बात तो ये। दूसरी बात, ओबीसी का मुद्दा बहुत महत्वपूर्ण है और जो INDIA गठबंधन की बात है, एनडीए गठबंधन में ही फ्रैक्शन है, उसके भीतर से भी आवाज़ें उठ रही हैं।
हम्म।
BJP की ही नेता उमा भारती इस पर बहुत मुखर हैं, उन्होंने चिट्ठी भी लिखी प्रधानमंत्री को और इस पर उन्होंने दुख भी जताया कि ओबीसी की महिलाओं का, अनुप्रिया पटेल इस पर बोली हैं कि इसका लागू होना, यानी एक बड़ा मुद्दा ये बनेगा और ये नीचे तक जाएगा। और वो वाली बात जो आपने कहा, चाहे ब्रजभूषण की बात है, ये बात टीएमसी नेताओं ने भी उठाई और भी नेताओं ने उठाई कि भाई आप कितना महिला वो नारी शक्ति वंदन, एक तो ये नाम ही बड़ा अजीब है, हर चीज में वंदन और ये, जबकि एक समानता की बात हमेशा हुई है, Congress ने भी ये बात उठाई।
हम्म। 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 हम्म।
ब्रजभूषण बैठे हैं, मणिपुर पर आप चुप्पी रखते हैं, बिल्किस बानो के आरोपियों को आप छोड़ते हैं, दोषियों को, तो फिर कैसा महिला वंदन? ये तो सिर्फ नामों का एक ये खेल एक खेलते हैं।
बिल्कुल।
तो उसी में, और ये ओबीसी वाला मुद्दा मुझे लगता है बात बहुत दूर तक जाएगी और लोगों को ये भी समझ में आ गया कि एक लॉलीपॉप है, एक झुंझुना है।
हम्म। हम्म।
ये बात आम लोग कर रहे हैं, ये लोग आम लोग कर रहे हैं, पत्रकार और राजनीतिक दल तो कर ही रहे हैं, लेकिन आम लोगों तक भी ये बात पहुंच गई कि भाई ये 24 में नहीं होने जा रहा है, ये ऐसी आगे के लिए एक मुद्दा है।
हम्म।
तो इसका BJP को उतना फायदा मिलेगा मुझे नहीं लगता, क्योंकि ये लोगों को समझ में आ गया। पर अगर विपक्ष ये मुद्दा बना ले ओबीसी वाला, तो मुझे लगता है कि उसे फायदा मिल
विप
क्योंकि देखिए कास्ट
सकता
आपने एक मिनट, आपने आपने ये कहा था नहीं हाँ।
सेंसस, मैं खाली इसमें इसमें एक चीज जोड़ना चाहूंगी कि देखिए जो महिला प्रेम है मोदी जी का या सरकार का, वो इससे भी साबित हो गया कि बहस किसने खोली लोकसभा में?
हम्म निशिकांत दुबे
है। जी निशिकांत दुबे,
Sonia Gandhi, निशिकांत ने।
हाँ हाँ।
निशिकांत जी की जो चर्चा है, ख्याति है, वो हम सब जानते हैं, लेकिन इसी सदन में वो दो जी
हम्म। मैं नहीं मैं एक मिनट दर्शकों को स्पष्ट कर दूं कि आप जो कह रही हैं, निशिकांत दुबे का जिक्र यहां भाषा इसलिए कर रही हैं क्योंकि निशिकांत दुबे ने महुआ मोइत्रा जो कि एक सांसद हैं और दीपिका पांडे जो कि एक विधायक हैं, उनके बारे में नगर वधु शब्द का इस्तेमाल किया था, जिसे अगर सरल भाषा में कहा जाए तो वैश्या।
जी। जी।
तो जिससे पता चलता है कि यह सरकार कितनी गंभीर है ऐसे मुद्दे पर।
सरकार, हाँ, तो मैं ये कह रही हूँ कि देखिए किसको खड़ा किया और लोगों को खड़ा किया जा सकता था, और उस पे Amit Shah जी कह रहे हैं कि आप महिला पर महिला ही को बुलवाना चाहते हैं। तो ये जो सारा का सारा ड्रामा चल रहा था इस सदन में, उसने एक बात बहुत साफ की कि उनके पास कास्ट सेंसस का, देखिए धर्म की राजनीति सबसे ज्यादा डरती है कास्ट से, क्योंकि टकराहट मंडल कमंडल की हो चुकी है, पहले भी मंडल कमंडल टकरा चुका है, और इसलिए Rahul Gandhi का यह कहना कि कास्ट सेंसस कराइए, नहीं तो हमने जो कास्ट सेंसस कराया था उसको हम बाहर ले आएंगे।
हम्म। ठीक है। हम्म।
आ, तमाम राज्य सरकारें, मतलब देश की पांच से छह राज्य सरकारें, जिसमें मैं उत्तर भारत की अगर बात करूं तो नीतीश सरकार यानी बिहार सरकार कास्ट सेंसस के लिए पूरा स्ट्रक्चर तैयार कर चुकी है।
मुकुल, हाँ ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
ये एक असर्शन है कि पता चले कि कौन कितना है।
बहुत संक्षिप्त में मैं आपसे जानना चाहूंगा, ओबीसी वाला मुद्दा आपको लग रहा है इसलिए भी विपक्षी गठबंधन के पक्ष में जा सकता है क्योंकि ओबीसी से जुड़ी राजनीति में जो विश्वसनीय चेहरे हैं वो इस वक्त INDIA गठबंधन में हैं, वो चेहरे हैं, और मुझे लगता है कि ये चुनाव के मोर्चे पर मददगार साबित होगा।
बिल्कुल। आ, हालांकि मोदी जी हमेशा, क्योंकि वो भी ये दावा करते हैं कि वो पिछड़े वर्ग से आए हैं और ये बार बार कहा जा रहा है गरीब बेटा और पिछड़े वर्ग का बेटा, उनकी माँ, लेकिन ये पहले Congress ने भी इसे पहली बार ही रजिस्टर किया है, इस बात को रिकॉग्नाइज किया है, उसने इस बात को माना है।
हम्म।
अब तक वो भी इस बात, पहली बार उसने पिछड़े वर्ग की बात, जाति जनगणना की बात की है, तो मुझे लगता है कि उसके पक्ष में भी एक माहौल बन सकता है।
ठीक है।
और क्योंकि ये अभी नहीं मिलने जा रहा, मैं ये बार बार कह रहा हूँ, क्योंकि ये अभी नहीं मिलने जा रहा, अभी होता तो लोगों में एक चर्चा इसको लेकर उतनी शुरू होती, घर घर गली गली मोहल्ले ये होता कि कौन खड़ा हो रहा है, कौन नहीं हो रहा, कौन सीटें आ रही हैं, कौन सीटें, ये इस समय चर्चा नहीं होगी।
हम्म।
तो ये बस वो एक टीवी के लिए मास्टर स्ट्रोक या हमारे लिए शगुफा उन्होंने छोड़ दिया है।
हम्म।
और ये देखना ये इस चुनाव में मुद्दा नहीं बनेगा।
ठीक है। हम्म। चलिए अब हम रुख करते हैं अपने दूसरे बड़े मुद्दे का। ये जो संसद का विशेष सत्र का आयोजन है, इसका मकसद क्या है? पारदर्शिता क्यों नहीं है? प्रधानमंत्री Narendra Modi जब पत्रकारों से रूबरू होते हैं तो किस शब्दावली का इस्तेमाल कर रहे हैं कि भाई विपक्ष रुदाली ना करे, जिससे स्पष्ट हो जाता है कि विपक्ष के साथ सेतु कायम करना उनका मकसद नहीं है। यानी कि यह विशेष सत्र भी वोट बटोरने का जरिया बन गया है। क्या इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करना चाहते हैं भाषा के साथ।
अभिसार, पूरा सत्र जो दिखाई दे रहा है, जो डिजाइन है इसकी, मैं ही मैं हूं, सिर्फ मोदी जी हैं, मोदी जी का महिमा मंडन है। और दूसरी तरफ उन्होंने साफ कर दिया है कि करोड़ों रुपए, जी हां करोड़ों रुपए खर्च करके बीच का ये जो विशेष सत्र है वो सिर्फ इसलिए बुलाया गया है ताकि माहौल बनाया जा सके, ताकि यह बताया जा सके कि संगोल युग में प्रवेश एक पुण्यतिथि को किया गया और यह हमारे और आपके पैसे की खुली लूट है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
आपने कहा कि संगोल युग, आपको याद होगा जब इस नई संसद का उद्घाटन हुआ था तब प्रहलाद जोशी जो कि मंत्री हैं, संसदीय कार्य मंत्री हैं, उन्होंने क्या कहा था कि संगोल युग में महाराजा संगोल के सामने साष्टांग होते हुए महाराजा शब्द का इस्तेमाल किया था। मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को लगता है जो ये नई संसद है उसमें सबसे अहम देश के प्रधानमंत्री हैं, लिहाजा जो भी कुछ होगा उन्हीं के हिसाब से होगा, विपक्ष तो उनके सामने दंडवत है और यह इनकी मंशा बताता है। क्या है इस मुद्दे का पंच? मुकुल बताएँ।
मेरा साफ मानना है अभिसार कि ये RSS की जो हिंदू राष्ट्र की एक परियोजना है, उसके तहत ये पूरा जो ट्रांजैक्शन हुआ है, पूरा जो नई संसद में प्रवेश हुआ है, पूरा उसी के एक परियोजना का हिस्सा है। ये उसी तरफ लेके जा रहे हैं। नई संसद है, संविधान की भी कॉपी पुरानी वाली दी गई है और उसमें से जिन शब्दों पर विवाद भी हो रहा है। गणेश चतुर्थी पर इसे शुरू किया गया, प्रवेश किया गया। पूरे हिंदुत्व के प्रतीक इसमें शामिल हैं। संगोल पहले ही स्थापित हो चुका है। तो अब ये समझिए कि आप एक नए युग में, एक मोदी एरा और एक हिंदू राष्ट्र की तरफ बढ़ रहे हैं, साफ तौर पर, घोषित तौर पर।
मैं अपने दर्शकों का ध्यान मीडिया ने जिस तरह से इस मुद्दे का कवरेज किया है उसकी तरफ खींचना चाहूंगा। पुरानी संसद में मोदी का आखिरी भाषण, सबकी आंखें हुई नम। संसद में चंद्रयान तीन पर प्रधानमंत्री मोदी ने ऐसा क्या कहा कि विपक्ष भी ध्यान से सुनता रहा। पहली बार प्रधानमंत्री मोदी ने मीडिया से की बात। लोकसभा में भावुक हुए प्रधानमंत्री मोदी। प्रधानमंत्री मोदी शाह का चक्रव्यूह स्पेशल सेशन से बौखलाया विपक्ष। या तो प्रधानमंत्री Narendra Modi के आंसुओं का हवाला दिया जा रहा है या विपक्ष को बौखलाया हुआ बताया जा रहा है, मगर भाषा आपने गौर किया होगा, प्रधानमंत्री ये कहते हैं आकर कि रुदाली मत कीजिए। जब आप एक भाषण देते हैं, और मुझे लगता है प्रधानमंत्री का भाषण दोनों ही दिन, हालांकि फिर भी भाषण की जो एक चाहत है वो दिखाई देती है यहां पर, हाँ, और दोनों ही भाषण मेरे हिसाब से विवादास्पद नहीं थे, एक स्टेट्समैन लाइक भाषण देने का प्रयास था।
जी, एक घंटे से ऊपर था पहले दिन।
मगर उससे पहले जब आप पृष्ठभूमि में आप ये कहते हैं कि रुदाली मत कीजिए, ये आपकी सोच बताती है।
और आप ये भी बोलते हैं उस भाषण में जो एक घंटे से अधिक का था पहले दिन वाला, जो पुरानी संसद में उन्होंने दिया, कि अब तो मैं तमाम नेताओं का नाम ले रहा हूं, अभी आप ताली नहीं बजा रहे। यहाँ वो जिक्र नेहरू का कर रहे थे, क्योंकि नेहरू का जिक्र उन्होंने पॉजिटिव तौर पे पहली बार सदन में लिया, क्योंकि हम सब जानते हैं कि नेहरू पर गोले बरसाने और मणिपुर तक को, मणिपुर जल रहा है उसके लिए भी वो नेहरू कनेक्शन ले आते थे।
हम्म। हम्म।
तो एक चीज जो दिखाई दे रही थी कि पहले दिन का भाषण वो एक तरह से ऑबिचुरी था कि भाई हम अब इस पे ताला लगाने जा रहे हैं, तो अच्छी अच्छी चीजें याद कर लें, गिले शिकवे दूर करके साथ बैठकर इसकी बात कर लें। दिक्कत इस बात की है अभिसार कि जिस तरह से मीडिया इसको दिखा रहा है, वो तकरीबन दिल दिमाग में मान चुका है कि ही इज द किंग, वह राजा है।
हम्म। हम्म।
आप राजा के तौर पे प्रवेश होता है और यहां तक खबर आ जाती है उस महिला रिपोर्टर जो एंकर हैं, जो उनका नाम चौदह में शामिल नहीं है, कि विपक्ष ने मोदी जी के साथ नहीं संसद में नहीं गए। वो भूल जाती हैं, उनको ये पता भी नहीं है, पूछती भी नहीं। उनका मुझे बहुत अच्छा लगा कि उनके रिपोर्टर ने ठीक किया कि भाई प्रधानमंत्री दूसरे गेट से जाते हैं, बाकी लोग दूसरे गेट से जाते हैं।
हम्म।
ये प्रोटोकॉल है सदन का, जो लोग भी रिपोर्टिंग हम सब करते रहे हमने देखा है।
हम्म। हम्म।
यानी आप कोई क्षण नहीं छोड़ना चाहते। और अभिसार देखिए ना ये तस्वीर, जब बॉलीवुड एक्ट्रेस मोदी जी की बड़ी फैन पहुंचती है KanganaRanaut वहां पर, तो किस तरह से मीडिया कवरेज करता है, जैसे लगता है कि महिला उद्धार या महिला वंदना की सबसे बड़ी तस्वीर है।
हम्म।
यानी आप सारा का सारा इवेंट, और शर्मनाक घड़ी यह है कि यह लोकतंत्र में संसद का स्पेशल सेशन है जिसे आप सिर्फ और सिर्फ मोदी लेंस में मोदी के प्रमोशन के लिए दिखा रहे हैं।
हम्म।
यह बहुत ही अनफॉर्चुनेट क्षण है।
नहीं देखिए,
यानी कि यानी कि यहां पर मुकुल देखिए, सारे प्रोपेगेंडिस्ट मौजूद हैं, ऐशा गुप्ता से लेके रीना ढाका से लेके KanganaRanaut से लेके तमाम प्रोपेगेंडिस्ट, मगर इस मौके पर देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, जिनके नाम पर आप वोट बटोरते हैं, वो पूरी तरह से गैर मौजूद हैं, ना उद्घाटन के मौके पर ना ऐसे मौके पर जिससे पता चलता है कि प्रधानमंत्री नहीं चाहते कि एक भी ऐसा लम्हा आए जिसके अंतर्गत खबर और कैमरा उनसे जुदा हो, उनसे अलग हो।
सीन से जी, वो बिल्कुल वो उस, ये तो संसद है, हमारी संसद, भारत की संसद। जब जी ट्वेंटी हो रहा था, पूरे देश, बीस देशों के राष्ट्राध्यक्ष यहाँ आ रहे थे, तब भी आपने दिल्ली की सड़कों पर देखा होगा कि सिर्फ मोदी जी ही मोदी जी थे। मोदी जी आ रहे थे, मोदी जी आ रहे थे, मोदी जी ही जा रहे थे, उनका ही स्वागत हो रहा था। तो ये तो उनकी संसद है, तो वो उस तरह से उसे करना चाहेंगे। लेकिन मैं यहाँ महत्वपूर्ण बात ये कहूँगा कि ये शीत वो विशेष सत्र जो बुलाया गया, वो वो सिर्फ जैसे हमने पिछले उसमें भी कहा कि ये एक उनका एजेंडा है और एक उस तरह से एक नया जो वो करना चाह रहे थे कि वो मोदी के नाम रहे, वरना ये विपक्ष ने भी सवाल उठाया कि जो एजेंडा लाया गया वो शीतकालीन सत्र में ही पास हो सकता था।
हम्म।
जब ये महिला आरक्षण 2024 से लागू ही नहीं होना है।
अरे कम से कम महिला आरक्षण के मुद्दे पर पारदर्शी हो जाते, उस पर ही आप चर्चा नहीं करना चाह रहे हैं।
नहीं, हाँ वही उसे नहीं नहीं, और उससे भी आपने मेन एजेंडा में नहीं,
सुप्रिया सूले ने भी कहा,
हाँ।
मेन एजेंडा में नहीं दिया, सप्लीमेंट्री में उसे रखा और उसे एंड टाइम पे लोड किया गया, उसकी प्रतियां भी सांसदों के हाथ में नहीं थी। मतलब चौंकाने वाला मास्टर स्ट्रोक, ये शब्द शब्दावली जो है जो टीवी को मिल रही है और जो टीवी के जरिए वो ले रहे हैं, वो लगभग उसी उस पर चल रहे हैं। वरना इस सत्र की कोई ज़रूरत महसूस नहीं होती। जो बिल लाए गए हैं उनकी बहुत एकदम से ज़रूरत नहीं थी, वो आज लागू नहीं हो रहे हैं।
हम्म।
तो ये पूरा का पूरा मसला, ये एक पूरा डाइवर्जन, पूरा ये कि एक नई संसद, नया सत्र, नई वो, तो यहाँ से ये शुरू करना चाहिए।
ठीक है,
पवित्र दिन।
ठीक है, चल चलिए। तो अब हम रुख करते हैं अपने तीसरे मुद्दे का, और ये जो तीसरा मुद्दा है, मैं तो निजी तौर पर चाहता था कि हम इससे शुरुआत करें, और वो मुद्दा क्या है? 14 पत्रकारों, एंकर्स का, मैं पत्रकार नहीं कहता उन्हें, महज एंकर्स कहता हूं, एंकर्स के बहिष्कार का ऐलान विपक्षी गठबंधन इंडिया ने किया है। इसको लेकर जबरदस्त बवाल हुआ। ये तमाम पत्रकार इसे अभिव्यक्ति की आजादी पर हमला बोलने लगे, आपातकाल तक की याद दिलाने लगे और न जाने क्या-क्या कहने लगे। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएं भाषा।
अभिसार, आलम तो यह है कि जिन पत्रकारों के नाम नहीं हैं उनको भी अपनी निष्ठा पर सवाल उठाना पड़ रहा है, उनको डर लग रहा है कि वो किस खेमे में हैं, उनका नाम क्यों नहीं शामिल किया गया। मुझे लगता है इंडिया गठबंधन की तरफ से ये मास्टर स्ट्रोक है। इस समय इन तमाम नफरती एंकर्स को उनका चेहरा, उनकी politics बेनकाब करके सामने साफ-साफ खड़ी करनी बेहद जरूरी है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि यकीनन 14 पत्रकार रुदाली कर रहे हैं, मगर उन्हें पता होना चाहिए कि उनकी विश्वसनीयता एक बहुत बड़ा शून्य है। इसके अलावा यह मुद्दा यहीं तक सीमित ना हो, अगला कदम होना चाहिए जो तमाम राज्य सरकारें जहां INDIA गठबंधन की सरकारें हैं वो फाइनेंशियली कॉस्ट्स इंपोज करें, दंगाई एंकर्स के खिलाफ सख्त लीगल कार्रवाई की जाए, क्योंकि जब तक ये नहीं होगा ये तमाम बातें खानापूर्ति ही साबित होंगी। मुकुल, क्या है इस मुद्दे पर आपका पंच?
आ, मेरा भी साफ मानना है कि ये बहुत ज़रूरी था और ये सही समय पर सही कदम उठाया। खैर इसे कहा जाए देर आए दुरुस्त आए, आ, लेकिन मेरा भी ये मानना है कि ये एक संस्थागत समस्या है। लेकिन ये जो चौदह एंकर जिनकी हम बात कर रहे हैं ये अपने आप में एक संस्थान बन गए हैं, इसलिए इन पर एक असहयोग, मैं इसे बहिष्कार भी नहीं कहता, बहिष्कार करता है सत्ता पक्ष, विपक्ष असहयोग कर सकता है कि हम अपनी, हमारी आज़ादी कि हम आपके शो में नहीं आएंगे। उसने वो आज़ादी ली है और ये चोट बहुत सही जगह पड़ी है। इससे एंकर से ज़्यादा BJP तिल मिलाई है। इससे साफ है कि ये एक सही कदम है।
वैसे क्यों रुदाली कर रहे हैं ये एंकर्स भाषा? अब तो एंकर्स के एआई अवतार आ रहे हैं। हाँ, अब मैं मानता हूं वो एआई अवतार इनकी तरह जहर नहीं उगल सकते हैं, तो काहे रुदाली करना है?
हम्म। देखिए भाई, अरे कितना बड़ा अपमान है कि हम इतनी बड़ी भक्ति कर रहे हैं, आप हमारी भक्ति सुनने के लिए और चुप रहने के लिए हमारे प्रोग्राम में नहीं आ रहे। मैं तो ये भी देख रही ना, ये भी मैं तो अभी ये सारा जब चौदह की लिस्ट आई तो मैंने कुछ लोगों के प्रोग्राम्स निकाले, आधे तो खैर बुलाते ही नहीं हैं, जिसमें अर्नब गोस्वामी सबसे बड़े हैं, लेकिन बाकी जहां पे लोग जाते भी हैं वो लोग लगातार बोलते रहते हैं, उनका माइक ऑफ कर दिया जाता है।
हम्म, गाली खाने के लिए प्रोग्राम में नहीं आ रहे।
मुझे लगता है कि इनको दिक्कत ये है, जिन लोगों के नाम नहीं है अभिसार, उनको भी बहुत परेशानी है, क्योंकि अब उनको लग रहा है कि वो जो पापा की परियां आपके शब्द है उसमें से कई पापा की परियां बाहर रह गई हैं, तो उनको ये लग रहा है कि अरे हमने ऐसा क्या गुनाह किया, हमने कब India Ki Baat दिखाई, हमारा नाम क्यों नहीं है।
हम्म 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 हम्म
तो अब दूसरी तरफ से दिक्कत है कि भाई तुमने कुछ गड़बड़ी तो नहीं की, तो एक दरार आ गई है गोदी मीडिया में या कॉर्पोरेट मीडिया में।
हम्म मतलब कृपा कृपा आने में कोई कमी रह गई मतलब।
नहीं नहीं, गोदी मीडिया में एक
जी।
हम्म हम्म
दरार ये आ गई है कि तुमने कोई बिट्रेयल किया था क्या, तुम्हारा नाम उसमें क्यों नहीं है, तुम क्या कुछ अंदर अंदर सेटिंग कर रही थी या कर रहे थे।
हम्म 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 हम्म
तो ये बहुत एक दिलचस्प बात है कि एक ये जो पूरा इंस्टीट्यूशन बन गया था नफरत उड़ेलने का और दंगा कराने का, उसमें एक ब्रेक लगने की ये गुंजाइश है।
मुझे मुझे सबसे ताज्जुब लगता है मुकुल यहां पर जब आपातकाल जैसे शब्दों के इस्तेमाल होते हैं। अरे भाई, आपकी हकीकत जो है वो रेडियो रवांडा से बदतर है। रेडियो रवांडा में जो नब्बे के दशक में हो रहा था वो तो चलिए लोकतंत्र भी नहीं था। आप जो कर रहे हैं 2022-23 के भारत में कर रहे हैं, जिसे हम गर्व करते हैं एक, एक सशक्त लोकतंत्र होने का। पांच साल ने आपने बखिया उधेड़ दी इस देश के लोकतंत्र, इस देश की पत्रकारिता की। यही पत्रकार 2014 से पहले सवाल उठाया करते थे और जलील किया करते थे सत्ता पक्ष के। और आज की तारीख में देखिए।
हाँ नहीं लेकिन मैं बा, ये बात बताऊँ ये लोग बार बार कहते हैं कि 2014 से पहले ही ऐसे पत्रकार थे लेकिन ये ऐसे पत्रकार Congress के खिलाफ थे।
हम्म।
मतलब भीतर से जो वो नफरत और हिंदुत्व है मैंने देखा क्योंकि मैंने भी 12-13 साल टेलीविज़न में काम किया है। मौका मिलते ही खबरों से खेल कैसे किया जाता था और किस तरह ये भीतर है दरअसल मामला। या जो RSS वाला जो हम कहते हैं आरोप कि उस समय हालाँकि ये था कि अगर किसी पत्रकार को संघी कह दिया जाए तो वो बुरा मानता था अब वो बुरा नहीं मानता।
हम्म। हम्म।
जैसे भाषा भी कह रहे हैं कि कुछ लोग बाहर रह गए तो इसलिए आहत हो गए वो कि हम बाहर कैसे रह गए। लेकिन इनकी असलियत यही थी वो सवाल तभी उठाता था क्योंकि वो Congress और अन्य दलों के लिए था। BJP के प्रति उसकी सहानुभूति चाहे वो सन नब्बे से आप देखिए चाहे वो अब 2000 के बाद देखिए चाहे 2014 के उस बाद देखिए।
हम्म हम्म ठीक ठीक है।
14 के बाद बिल्कुल खुल गया मामला। एक मिनट खाद पानी पूरा मिल रहा है। और इसे BJP आपातकाल कह रही है वो BJP आपातकाल कह रही है जो Ravish Kumar मैं नाम लेकर कहूँगा अभिसार और आ, अभी जो हमारे एबीपी में आए हैं संदीप चौधरी इन अघोषित बहिष्कार वो लगभग करती रही है उसे कोई जबकि मेरा मेरा मैंने जैसे कहा कि सत्ता पक्ष का बहिष्कार ही बहिष्कार या बैन होता है वो बैन होता है प्रतिबंध विपक्ष का ताकत हो।
हम्म। संदीप चौधरी। हम्म बिल्कुल। हम्म। हम्म बिल्कुल। नहीं, क्योंकि आपके हाथ में ताकत होती है, एजेंसीज होती है, आपके हाथ में गालीबाज प्रचार तंत्र होता है।
और एक बात ए, ए, ए आई आपने ए आई का ज़िक्र किया ए आई वो वो भी नफरती उगलेंगे क्योंकि सारा स्क्रिप्ट जो अभी लोड किया जा रहा है वो मैनुअली हो रहा है वो ए आई अपनी तरफ़ से नहीं कर रहा है कुछ।
हाँ। हम्म। चलिए भाषा आखिरी मुद्दा यहाँ पर मैं आपसे समझना चाहता हूँ कि क्या यहाँ तक सीमित है, और जैसे मैंने कार्यक्रम की शुरुआत में कहा था, पंच में कहा था आपने कि अगला कदम स्वाभाविक और नेचुरल कदम होना चाहिए कि आपको इन्हें फाइनेंशियली टारगेट करना पड़ेगा क्योंकि ये वही भाषा समझते हैं।
फाइनेंशियली टारगेट करना पड़ेगा और मुझे लगता है कि एक प्रेशर ग्रुप ये भी ज़रूर बनना चाहिए अभिसार कि जब चाहे वो तिहाड़ी एंकर हो या बाकी एंकर जो दंगा भड़काऊ एंकर हैं, इनके खिलाफ एक कायदे से कार्रवाई होनी चाहिए। एफ चाहे एफआईआर करें, गिरफ्तारी करें, ताकि यह पता चले कि आप खिलवाड़ नहीं कर सकते, हर हाल में उनको सजा मिलनी चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म।
और दूसरी बात मुझे लगता है कि बहुत कम दिन रह गए हैं अभी सार, सारी स्टेट गवर्नमेंट्स विज्ञापन देना चाहेंगी, तो विज्ञापन में आप तय करिए कि ये जो सारे लोग हैं, जैसे अरुण पुरी को एक लेटर लिखा ना वसंत वैली स्कूल ने, वो बहुत अच्छा इनिशिएटिव है कि हमें शर्मिंदगी होती है कि आप हमारे साथ एसोसिएटेड है और आपका जो संस्थान है वो नफरत फैलाता है।
हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म।
इस तरह के पॉजिटिव सिविल सोसाइटी इनिशिएटिव्स होने बहुत जरूरी है अभिसार।
आपने जो जिक्र किया उस बात का, अब मैं एक छोटी सी आपको बात देता हूँ, इसी के साथ मैं कंक्लूड करूँगा कि कर्नाटक हाईकोर्ट ने जिस तिहाड़ी पत्रकार का आप जिक्र कर रहे हैं उसे संरक्षण दिया है गिरफ्तारी से, जबकि उसने साफ तौर पर गलत बयानी नहीं, झूठ कहा था कि कर्नाटक सरकार अपनी एक योजना के जरिए सिर्फ और सिर्फ माइनॉरिटीज को मदद कर रही है। उसका एक लंबा चौड़ा इतिहास है, तिहाड़ जेल भ्रमण वो पहले ही कर चुका है कथित तौर पर वसूली को लेकर। तो ये पत्रकार हैं, ये वो पत्रकार हैं जो आपातकाल की बात करते हैं, जिन पर दंगा भड़काने को लेकर केसेस हैं। ये वो पत्रकार हैं जिनके खिलाफ मीटू को लेकर गंभीर आरोप हैं और ये लोग चैनल के हेड्स बने हुए हैं। ये है जिसे कहते हैं ना, अंग्रेजी में एक शब्द का इस्तेमाल होता है, डिस्टोपिया। ये जर्नलिज्म का डिस्टोपिया है जहां पर ऐसे पत्रकार ताकत वाली स्थिति में हैं। अब क्या बताया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया मुकुल और भाषा आप दोनों का। India Ki Baat में बस इतना ही। अभिसार को दीजिए इजाजत और आप सबसे अपील कि इस कार्यक्रम को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं। नमस्कार।